आप देख रहे हैं यू फार यू लाइव पिछले दो गंटे से ज्यादा हो गया है आंगनवाडी के वरकरों ने जीवल चोग पूरी तरह से बंद करके रखा है जिस तरह से आप स्पॉर्ट में देख सकते हो कि दोनों साइड से इन्होंने बंद कर दिया और काफी लंबा ज है कर रहे हैं ठीक है इनकी अपने प्रॉलम्स है लेकिन ब्यॉंड पर जब शेहर पूरा चोख हो जाएगा तकलिफ हो रहे हैं अभी तक एड्मिस्ट्रेशन में यहां गौवर्मन ने किसी ने बात नों सुनी तो उनकी बल्बूर होना पड़ा है ठीक है अभी हमने कहा कि अब जो पांच लीडर हैं इनकी महिलाओं की और उनको लेके हम देखते हैं अपने हत्वर्म बात करता हूं और उनकी मुलागात करवाते हैं जो बही है इनकी डिमाड है हमोल्म सरकार तक रखते हैं और मुझे पूरा यकिन है कि सरकार इसको тепर उनको और इनको कोशिश की है कि इनको समझाने की कि पूरा शहर ट्राफिक जाम हो चुका है पिछले दो गैंटे से लगातार पूरा ट्राफिक चोक है विक्रम चोक की बात की जाए सतवारी की बात की जाए एशिया होटल की बात की जाए हर जगा पे ट्राफिक जाम देखने को मिल रहा है क्य कि पिछले डेट से दो गेंटे से लगातार आंगनवाडी के वर्करों ने रोड बंकर रखी और इनका एक सुबह से मैंने रिपोर्ट में बताया कि इन्होंने पहले इसाफ किया था दरबार मूव होने से पहले पहले यह एक विरोज प्रदर्शन करना जाती है एक दर्ज करन पुरा शहर चोक हो गया था उसके बाद यह वाटर कैनन वर्न यहां मंगवाया गया जहेंट के पुलीस के दौरा कि अगर अभी भी इनका प्रोटेस्ट खतम नहीं होता तो इस वाटर कैनन का इस्तमाल किया जाता लेकिन एडी सी मनहाज साब मोके पहुंचे उन्होंने इन पिछले दो गंटे से लगातार जम्मू शहर पूरी तरह से ट्राफिक जाम था क्यूंकि विक्रम चोक जो है वो मेन लाइफ लाइन है जो सभी जो शहर को जोड़ता है तो उसको लेकर काफी दिक्कत का सामना करना पड़ा और आखिरकार दो गंटे के बाद एडी सी मनहाज अब मोगें पर पहुंचे और इन्होंने महिलाओं से बात की फिर उन्होंने अभी इन्होंना अपना दर्णा पर दर्शन जो है बंद किया है और यहां कुछ लोग है ट्राफिक वाले भी वह लगातार ट्राफिक को सचारू करने की कोशिश कर रहे हैं उनसे भी बात करते ह सब्सक्राइब करें लेकिन लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं पीश्फुली कर रहे हैं लेकिन सरकार तक इनकी आवास नहीं पहुंची आज इन्हों सब्सक्राइब करेंगी क्योंकि सरकार तक इनकी आवास पहुंच चके उसी को लेकर इन्होंने दर्ना प्रदर्शन किया और दो गैंटे में लगाता ट्राफिक पूरी तरह से बंद पूरा जम्मू शहर बंद आफिर एडिसी साब को यहां पर आना पड़ा तो उन्होंने आक सो कर देंट में हमारा जो अनिब Mantस हैं फ्लफिल हों हमारी दिफा को पुरा किया जाए यह लेकिन जब तक हमाई दिमांस को फुरा नहीं किया जाता हमारा जो दरन हैं प्रोर टेस्ट है जए जो कैङदरिंग्रिंग है इस ज्यादा होगी और इससे भी उगरूप लेगी आप आई दो गंटे से लगा था रोड पे थी पूरा ट्राफिक जाम था एडिसी साब आए क्या आश्वासन दिया अभी हम उठने वाले नहीं थे अभी जो डीसी सा रहा है उन्होंने बोला आओ हमारे साथ जो आपके चार-प आपके वरकर जन्होंने साफ किया कि हम पिछले असी दिन से लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं और पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे हैं किसी को दिक्कत नहीं थी मरब प्रस से लेकिन सरकार के कहांड हमारी आवाज नहीं पहुंची तो आज हमें इस तरह का कदम उठने और तस्वीरों में आप दे सकते हो कि गाड़ियां भी चल रही है यह वरुन यह वाटर कैनन जो गाड़ी है पुलीस की यह यहां मंगवाई गई थी अगर यह आईडिसी साब के दोवारा भी किन्विस नहीं होती यह महिलाएं आंगनवाडी की वरकर तो इसका इस्तिमाल किय जाता तो कहीं नहीं एक जो आंगनवाडी वरकर का जो प्रोटेस्ट है जो उगर रूप लेता जा रहा है और यह चाहती हैं कि दरबार मूव होने से पहले-पहले इनकी जो समस्यां है वह हल हो जाएं जमुसे शुबं कुमार के साथ रविंदर सिंग यूफाजू के लिए झाल